मूवी की शुरुआत में हम लिया को देखते हैं, जो अपने boyfriend डेव को गुड बाय कहते हुए ऑफ़िस के लिए निकल जाती है। लिया रास्ते में कैफ़े में रुकती है, जहाँ वो एक लड़के Carter से मिलती है, जो उससे बहुत पोलाइटली बिहेव करता है। लिया को Carter बहुत अट्रैक्ट करता है। रात को लिया और डेव अपने फ्रेंड्स कैरन और फ्रैंक की एनिवर्सरी सेलिब्रेशन में जाते हैं, जहाँ डेव कैरन के बेटे जैक के साथ खेलने लगता है। कैरन उसे सुलाने के लिए ले जाती है और लिया की सेकंड फ्रेंड एलिसिया डेव से फैमिली स्टार्ट करने के बारे में पूछने लगती है। डेव के आंसर ना करने पर लिया परेशान हो जाती है। घर पहुँचने पर लिया डेव से कहती है, वो उसके साथ फैमिली स्टार्ट करना चाहती है, लेकिन डेव उसे कहता है वो शादी के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि उसे लगता है शादी के बाद चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं। लिया बहुत बैड फील करती है और उसके साथ ब्रेकअप कर लेती है। अगले सीन में हम देखते हैं दो माह गुजर चुके हैं। लिया एक बार में कैरन से मिलने आती है। इसी दौरान लिया को कैरन का मैसेज मिलता है कि वो जैक के बीमार होने की वजह से नहीं आ सकती। तभी Carter वहाँ आ जाता है और उस लड़के के सामने लिया का boyfriend होने का नाटक करते हुए उसे वहाँ से भगा देता है। लिया Carter को thanks कहती है और वो दोनों एक साथ ड्रिंकिंग करने लगते हैं। Carter लिया से उसके रिलेशनशिप के बारे में पूछता है, जिस पे वो उसे अपने ब्रेकअप के बारे में बताती है। Carter उसका हाथ पकड़ते हुए उसे कंसोल करने लगता है। वो दोनों बाहर आते हैं और लिया की कार के पास खड़े बातें करने लगते हैं। Carter लिया को अपना कार देता है और उसे किस करते हुए उसके लिए गाड़ी का दरवाज़ा खोलता है और वो वहाँ से चली जाती है। नेक्स्ट मॉर्निंग लिया ऑफ़िस में Carter का कार्ड पकड़ते हुए उसे कॉल करने का सोचती है। तभी उसकी असिस्टेंट रेचल उसे बताती है कि उसके लिए किसी Carter की कॉल है। लिया उसे कॉल ट्रांसफ़र करने के लिए कहती है। Carter फ़ोन पे लिया को डेट पर इनवाइट करता है और वो उसके साथ जाने के लिए मान जाती है। Carter लिया को एक लोकल बार में ले जाता है। बार में डांस करते हुए वो एक दूसरे को सेड्यूस करने लगते हैं और एक रूम में जाते हुए इंटीमेट हो जाते हैं। कुछ दिन बाद लिया Carter के साथ अपने घर आती है। वो अपनी कीज घर ही भूल गई थी, इसलिए प्लांट से स्पेयर की निकालती है और अचानक अपनी पेट कैट रस्टी को वहाँ देख के चीखने लगती है। उसकी चीख सुनते हुए उसकी नेबर मैकार्थी बाहर आ जाती है। लिया मैकार्थी को Carter से इंट्रोड्यूस करवाती है। लिया Carter से कहती है, वो उसे अपने पेरेंट्स से मिलवाना चाहती है। नेक्स्ट संडे उसके डैड रॉजर की बर्थडे है। वो उसी दिन उसे रॉजर से मिलवाना चाहती है। इसी दौरान लिया को डेव का मैसेज मिलता है, लेकिन वो उसे इग्नोर कर देती है। लिया Carter को बताती है कि रॉजर बेसबॉल का क्रेजी फ़ैन है। वो बेसबॉल में इंटरेस्ट दिखा के उसे इम्प्रेस कर सकता है। नेक्स्ट संडे लिया Carter के साथ अपने पेरेंट्स से मिलने जाती है। रॉजर Carter को इम्पोर्टेंस नहीं देता, इसलिए Carter उसे इम्प्रेस करने के लिए बेसबॉल मैच की टिकट दिखाते हुए उसे मैच देखने के लिए इनवाइट करता है। रॉजर Carter के सेम इंटरेस्ट होने की वजह से उसे पसंद करने लगता है। नेक्स्ट डे Carter और लिया फैमिली डिनर के बाद वापस आते हैं। वो रास्ते में एक गैस स्टेशन पे रुकते हैं। Carter पेमेंट करने के लिए स्टेशन ओनर के पास जाता है। तभी एक स्ट्रेंजर Carter की कार को कमांड करते हुए लिया से उसकी डिटेल्स पूछने लगता है। Carter को स्ट्रेंजर का लिया से बात करना बिल्कुल पसंद नहीं आता और वो उसे बुरी तरह मारने लगता है। लिया उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन Carter उसकी एक नहीं सुनता। तभी स्टेशन का ओनर उन्हें वहाँ से भगाने के लिए उन्हें गन पॉइंट करता है और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। लिया Carter का एक नया रूप देख के बहुत चौंक जाती है और वो रोने लगती है। वो Carter से कहती है कि वो उसके साथ नहीं रहना चाहती और गाड़ी से निकलते हुए उसे ब्रेकअप कर लेती है। अगली सुबह लिया Carter को अपने ऑफिस देख के हैरान रह जाती है और उसे अपने ऑफिस में ले जाती है। Carter लिया से कहता है वो उसे डिनर पे ले जाना चाहता है। सीन कट होता है और एक बार में लिया और केरन पे शिफ्ट होता है। लिया केरन को सारी सिचुएशन एक्सप्लेन करती है। केरन उसे आखिरी बार Carter से मिल के उसे समझाने के लिए कहती है। डिनर पे Carter लिया से पूछता है क्या वो उसे प्यार करती है, जिस पे लिया कहती है वो श्योर नहीं है। Carter गुस्से में टेबल पर पंच करता है, जिसे सब लोग उन्हें देखने लगते हैं। लिया वहाँ से जाने लगती है। तभी Carter सॉरी कहते हुए उसे रोकता है, लेकिन लिया उसे मूव ऑन करने के लिए कहते हुए वहाँ से चली जाती है। उस दिन के बाद से Carter लिया को स्टॉक करना शुरू कर देता है। Carter लिया को फॉलो करना स्टार्ट कर देता है। लिया एलिसिया और केरन से ये प्रॉब्लम शेयर करती है। वो दोनों उसे पुलिस कंप्लेन करने के लिए कहती हैं और लिया Carter की रिपोर्ट करने पहुंच जाती है। लिया स्टेशन में डिटेक्टिव हैंसन से मिलती है और उसे Carter के बारे में सब एक्सप्लेन करती है, लेकिन हैंसन उसे कहता है उसके पास Carter के अगेंस्ट कोई प्रूफ नहीं, जिसकी वजह से वो उसके अगेंस्ट रिपोर्ट चार्ज नहीं कर सकते, इसलिए वो लिया को Carter के अगेंस्ट सबूत कलेक्ट करने के लिए कहता है। Next day Leah late night office में काम करती है। जब वो घर जाने के लिए गाड़ी के पास आती है तो उसे Carter का दिया हुआ थ्रेट नोट एक फ्लावर के साथ मिलता है। लिया वो नोट हैंसन के पास ले जाती है और अगले दिन पुलिस Carter के अगेंस्ट रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर फाइल करते हुए उसके ऑफिस में उसे वार्न करने पहुंच जाती है, जिससे वो फायर्ड हो जाता है। Carter को लिया पे बहुत गुस्सा आता है और वो लिया की एब्सेंस में स्पेयर की यूज करके उसके घर घुस जाता है। Carter उसका डेटा हैक कर लेता है और रस्टी को अपने साथ ले जाता है। लिया घर आती है और रस्टी के गायब हो जाने से परेशान हो जाती है। उसे लगता है कि रस्टी भाग गई है, इसलिए वो इस बात पे ज्यादा ध्यान नहीं देती। लिया को एक बार फिर अननोन नंबर से कॉल आती है। उसे लगता है कि Carter को उसका न्यू नंबर भी मिल गया। वो फोन पिक करते हुए उसे बुरा भला बोलने लगती है। तभी उसे पता चलता है कि वो Carter नहीं बल्कि डेव है। डेव लिया को बताता है कि उसने एलिसिया से उसका न्यू नंबर लिया है और एलिसिया ने उसे Carter के बारे में भी बताया है। डेव लिया को मिलने के लिए बुलाता है और लिया उसे मिलने पर राजी हो जाती है। वो सुबह डेव से मिलने जाती है और डेव उसे फिर से रिलेशन में आने के लिए प्रपोज करता है। लिया खुशी खुशी उसका प्रपोजल एक्सेप्ट कर लेती है। दूसरी तरफ़ Carter को लिया की कॉल हिस्ट्री से पता चल जाता है कि वो डेव के साथ कांटेक्ट में है। डेव और लिया डेट पर जाते हैं और Carter लिया को ट्रैक करते हुए सेम रेस्टोरेंट पहुँच जाता है। लिया उसे देख के घबरा जाती है और डेव को वहाँ से जाने के लिए कहती है, लेकिन डेव Carter से बात करने चला जाता है। Carter डेव को पंप करने के लिए अपने और लिया के फ़िज़िकल रिलेशन के बारे में बात करने लगता है और डेव उसका गला दबाते हुए उसे लिया से दूर रहने के लिए वार्न करता है और लिया के पास चला जाता है और Carter गुस्से में वहाँ से चला जाता है। Next day Carter CCTV cameras के साथ लिया के घर पहुँचता है और उसके डोर पे कैमरा फिक्स करने लगता है। तभी मैकार्थी वहाँ आ जाती है। Carter उसे कहता है वो लिया से मिलने आया है। तभी मैकार्थी उसे कहती है कि लिया ने उसे बताया है कि उन दोनों का ब्रेकअप हो चुका है। उसे Carter सोबर नहीं लगता, इसलिए वो अंदर जाने लगती है। लेकिन Carter उसके पीछे आ जाता है। मैकार्थी Carter से बचते हुए घर की पिछली साइड पर भाग जाती है, लेकिन Carter वहाँ भी पहुँच जाता है और इसे बेसमेंट की स्टेयर से नीचे फेंक देता है। लिया और डेव घर आते हैं। Carter अब तक लिया के घर में ही छुपा होता है। लिया शावर लेने के बाद डेव के पास बेड पे आती है और वो दोनों इंटीमेट हो जाते हैं। सुबह Carter बेड के नीचे से बाहर निकलता है और वहाँ से चला जाता है। लिया डेव को बिलेटेड बर्थडे विश करते हुए एक वॉच गिफ्ट करती है और डेव उसे वो वॉच पहनाने के लिए कहता है और प्रॉमिस करता है कि वो ये वॉच कभी नहीं उतारेगा। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं Carter ने लिया और डेव की लास्ट नाइट वीडियो रिकॉर्ड कर ली है। कुछ देर बाद जॉगिंग करते हुए लिया को पार्क में रस्टी के साथ अपनी पिक्चर के मिसिंग पोस्टर्स नज़र आते हैं, जिससे वो समझ आती है रस्टी Carter के पास है और ये पोस्टर्स उसने उन्हें डराने के लिए लगाए हैं। वो सब पोस्टर्स उतारती है और हैंसन के पास चली जाती है। हैंसन उसे कहता है उनके पास Carter के खिलाफ कोई सबूत नहीं है और वो उसे बताता है उन्हें पता चला था कि Carter का रियल नेम रॉबर्ट था। उसने 2003 में बहुत सी हरासमेंट केसेस के बाद लीगली अपना नाम चेंज कर लिया था। लिया घर वापस आती है, जहां मैकार्थी के घर पुलिस को देखती है। एक पुलिस ऑफिसर उसकी कार रोकते हुए उसे पूछता है, क्या वो मैकार्थी को जानती है? लिया उसे बताती है कि वो मैकार्थी की नेबर है, जिस पे ऑफिसर उसे बताता है मैकार्थी की डॉटर ने उन्हें रिपोर्ट की थी कि मैकार्थी उसकी कॉल्स आंसर नहीं कर रही, इसलिए वो यहाँ चेक करने आए थे और उन्हें पता चला है कि स्टेयर से गिरने की वजह से उसकी डेथ हो चुकी है। लिया ऑफ़िस पहुँचती है, जहाँ उसका बॉस टॉम उसे डेव और उसकी लव मेकिंग की वीडियो दिखाते हुए बताता है कि वीडियो उनके क्लाइंट्स और स्टाफ में उसके अकाउंट से शेयर की गई है। लिया उसे बताती है कि किसी ने उसका प्रोग्राम हैक किया है, लेकिन टॉम कहता है वो इस सब के बाद उसे जॉब पे नहीं रख सकता, इसलिए वो उसे फायर कर देता है। लिया, एलिसिया और कैरन को ये सब बताते हुए कहती है कि ये सब Carter का काम है, लेकिन उसके पास Carter के अगेंस्ट कोई सबूत नहीं है। Carter डेव को फॉलो करते हुए उसके पास पहुँच गया है। वो डेव के आने से पहले उसकी कार ऑब्स्ट्रक्ट कर देता है। डेव ड्राइविंग स्टार्ट करता है और कुछ ही देर बाद एक्सीडेंट होने की वजह से वो बहुत बुरी तरह जख्मी हो जाता है। तभी Carter उसके पास आता है और उसे सफोकेट करते हुए मार देता है और जाते हुए लिया की गिफ्ट की गई वॉच उतार के अपने साथ ले जाता है। लिया डेव का वेट करते करते सो जाती है और डोरबेल रिंग होने पर जागती है। हैंसन जूनियर डिटेक्टिव गार्डनर के साथ उससे मिलने आता है। लिया इस वक्त उन्हें घर देख के परेशान हो जाती है। हैंसन उसे डेव की डेथ के बारे में बताता है। लिया बहुत टूट जाती है और हैंसन उसे हग करते हुए कंसोल करने लगता है। नेक्स्ट नाइट लिया को साइड टेबल पर डेव की वॉच नज़र आती है। लिया समझ आती है कि डेव के एक्सीडेंट के पीछे भी Carter का हाथ है। वो वॉच लेके हैंसन के पास जाती है। हैंसन उसे बताता है कि इन्वेस्टिगेशन के अकॉर्डिंग डेव ने एक्सीडेंट के वक्त वॉच नहीं पहनी हुई थी। लिया उसे कहती है क्योंकि एक्सीडेंट के बाद Carter ने वो वॉच उसकी रिस्ट से उतार ली थी। हैंसन उसे पूछता है, Carter उसके घर कैसे एंटर हो सकता है? जिस पे लिया उसे बताती है कि उसने एक बार उसे स्पेयर की निकालते हुए देखा था और वो उसी स्पेयर की की हेल्प से उसके घर बहुत बार एंटर हो चुका है, जिस पे उसने पहले ध्यान नहीं दिया। हैंसन Carter को स्टेशन बुलाता है और उसे बताता है कि उन्हें पता चला है कि वो लिया के घर स्पेयर की से एंटर हुआ था और उसी ने उसका प्रोग्राम हैक करते हुए उसकी वीडियोस के स्टाफ में शेयर की थी। इसी दौरान लिया को अपने ही नंबर से सुसाइड नोट रिसीव होता है। हैंसन Carter से कहता है, उसके पास उसके खिलाफ कोई सबूत नहीं है, जिसपे हैंसन उसे रूम से बाहर जाने के लिए कहता है और उसके उठते ही उसे दीवार के साथ धक्का देते हुए पंच करता है और रूम से चला जाता है। लिया हैंसन को सुसाइड नोट के बारे में बताने आती है, जिसपे हैंसन उसे कहता है वो Carter के खिलाफ सबूत ना होने की वजह से उसकी हेल्प नहीं कर सकता। लिया रोने लगती है और हैंसन उसे अपने साथ कॉफी शॉप में आने के लिए कहता है। कॉफी शॉप में वो लिया को शॉटगन की डिटेल्स बताता है और उसे सेल्फ डिफेंस सीखने के लिए कहता है, क्योंकि Carter उसे भी मारने की कोशिश कर सकता है। लिया एक रेस्टोरेंट में Carter को एक लड़की के साथ देखती है और उस लड़की को Carter के बारे में वार्न करते हुए बताती है कि Carter एक हरासी है, इसलिए उसे उससे दूर रहना चाहिए।
वो लड़की डर जाती है और वहाँ से चली जाती है। लिया Carter को कातिल कहते हुए वहाँ से चली जाती है और उस पर नज़र रखने लगती है। उसे फॉलो करते हुए वो उसके हाइड आउट तक पहुँचती है और उसकी एब्सेंस में हाइड आउट में चली जाती है। लिया को हाइड आउट में अपनी पिक्चर्स और हैक प्रोग्राम नज़र आता है। तभी रस्टी भागते हुए उसके पास आती है। लिया हाइड आउट के सारे प्रोग्राम्स डिस्ट्रॉय कर देती है और एक स्प्रे से Carter को दोबारा से फॉलो करने का डेयर लिखते हुए चली जाती है। लिया Carter के न्यू ऑफ़िस में उसके अगेंस्ट एक और रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर डिलीवर करती है, जिसकी वजह से वो एक बार फिर फायर हो जाता है। Carter हाइड आउट में लिया का लिखा हुआ डेयर देखता है और फिर से उसके घर चला जाता है। लिया जानती थी कि Carter डेयर देखते ही उसके घर आएगा, इसलिए वो उसे ट्रैप करने के लिए शावर ऑन कर देती है, जिससे Carter को लगता है लिया बाथरूम में है। वो बाथरूम में जाता है, तभी लिया शॉटगन उस पर पॉइंट कर देती है, लेकिन Carter उसके करीब जाते हुए गन नीचे फेंक देता है और उसे मारने लगता है। लिया भागते हुए घर से बाहर निकलने की कोशिश करती है, लेकिन Carter उसे अंदर खींच लेता है। वो दोनों एक दूसरे पर अटैक करते हुए किचन तक पहुँचते हैं, जहाँ लिया उस पर नाइफ से अटैक करती है और सॉस पैन उसके सर पर मारते हुए वहाँ से भाग जाती है। लिया फिर से शॉटगन पकड़ती है और Carter के करीब आते ही उस पर वार्निंग शॉट करती है। Carter फिर भी उस पर अटैक करने आता है। लिया एक बार फिर उस पर वार्निंग शॉट करती है। Carter को लगता है लिया बस उसे डरा रही है, इसलिए वो उसे गन पकड़ने जाता है, लेकिन लिया इस बार उसे शूट कर देती है और Carter की डेथ हो जाती है। लिया शॉटगन के साथ हैंसन से मिलने जाती है और उसे बताती है कि Carter ने उसके घर में घुस के उसे मारने की कोशिश की थी और उसने सेल्फ डिफेंस में उसे शूट कर दिया। हैंसन पुलिस को कॉल करते हुए Carter की लाश लिया के घर से निकालने के लिए कहता है। लास्ट सीन में हम देखते हैं पुलिस हैंसन की ऑब्जर्वेशन में Carter की लाश लिया के घर से बाहर निकालती है और इसी मोमेंट पर मूवी एंड हो जाती है। Thank you for watching.